जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आप जी का अनंतम शुक्राना। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ओम नमो शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। शुक्राना गुरु जी, जो आप अपने सामने बिठाकर श्री गुरु नानक देव जी की जन्म साखी सुनकर और इसे संगत तक पहुंचाने की कृपा कर रहे हैं। मैं हमेशा आपकी शुक्रगुजार रहूंगी मेरे मालिक। कृपया संगत जी सर को ढककर इस साखी को सुने। जय गुरु जी। फिर धर्म सिंह ने आकर कहा कि गुरु जी की क्या आज्ञा है तथा इनकी उत्थान अवस्था किस शब्द के उच्चारण से होती है। बताने से जब करतार करतार की ध्वनि की गई तब गुरु जी की उत्थान अवस्था हुई। तब धर्म सिंह ने कहा, आपके लिए गोविंद प्रसाद लाया हूँ। गुरु जी ने कहा, हे सज्जन, आपका नाम क्या है? उसने कहा, श्रीमान, मेरा नाम धर्म सिंह है और यहाँ किसी की जाति पूछने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि यहाँ का प्रत्येक रहने वाला एक ही वर्ण का है और सबसे बड़ा एक गोविंद है। तब गुरुजी ने कहा, यहाँ का राजा कौन है? धर्म सिंह ने कहा, यहाँ के राजा का नाम कंवल नैन है। फिर गुरुजी ने कहा, वे तो बड़ा है। उसने कहा, उसके सिर पर छत्र तो परमात्मा ने दिया हुआ है। राजा होते हुए भी वह किससे प्रणाम कर प्रणाम करवाना नहीं चाहता। वैसे तो सत्रह राजा इसके नीचे हैं, परंतु यह किसी को अधीन नहीं मानता। सभी परमात्मा के पुत्र जानकर समान व्यवहार करता है। गुरुजी ने मन में सोचा कि हमने तो सुदर्शन को इसके ऊपर किया है, अब देखना है कि परमात्मा को क्या स्वीकार है। गुरुजी की ये विचार हुई। इतने में धर्म सिंह ने कहा, आप भोजन कर लें। गुरुजी ने कहा, हम भोजन करने को तैयार नहीं। धर्म सिंह ने कहा, आपने क्या दोष देखा है जो भोजन नहीं करते? गुरुजी ने कहा, भोजन में तो कोई दोष नहीं, परंतु राजा में दोष है। उसने कहा, आप राजा पर क्या दोष लगाते हैं? राजा तो धर्मात्मा है, अपितु यदि कोई दोष आपने देखा है तो हमें बताने की कृपा करो। गुरुजी ने कहा, जिसमें दोष होता वही जानता है, दूसरा नहीं जान सकता। गुरुजी ने कहा, पुरुष सर्वभक्षी है। उसने कहा कि ये निवारण कैसे हो? गुरुजी ने कहा कि तुम राजा को खबर दोगे और राजा हमसे पूछेगा, तब हम भोजन खाएंगे। गुरुजी ने राजा को दोष लगाया। धर्म सिंह को हैरानी हुई। तब धर्म सिंह ने कहा, हे राजन, आपके नगर में तीन साधु आए हुए हैं। उन्हीं में से एक तो नगर में आकर खान पान कर लेता है, परंतु दो नहीं आते।
मैं उनके लिए भोजन लेकर गया, परंतु वे खाते ही नहीं। हमने कहा, हे संतो, धर्मपुरी का पवित्र आहार आप क्यों नहीं खाते तथा दोष लगाते हो? उनमें एक महंत है, उसने कहा कि राजा में दोष है। जब मैंने पूछा तो उस महंत ने कहा, जिसमें दोष होता है वही जानता और वही मानता है। मैं हैरान हूँ। राजा ने कहा, धर्म सिंह, तुम ही हमारा दोष विचारो। उन्होंने कौन सा दोष लगाया है? धर्म सिंह ने कहा, आप ही चलकर उन्हें पूछो। अब राजा घोड़े पर सवार होकर चला। राजा ने मन में सोचा कि मेरे यहाँ भोजन की तो कोई कमी नहीं, यदि मैं लेकर जाऊं और उन्होंने स्वीकार ना किया तो भी ठीक नहीं, अब मुझे खाली हाथ ही जाना योग्य है। यह कहकर राजा और धर्म सिंह वहां आए जहां श्री गुरु नानक देव और बाला विराजमान थे। मर्दाना रबाब बजा रहा था। गुरुजी और मैं बाला ईश्वरीय मस्ती में बैठे हुए थे। राजा घोड़े से उतरा। हम तीनों में से राजा को आने की किसी को खबर भी ना हुई। धर्म सिंह से राजा ने पूछा, इनका संबोधन क्या है? धर्म सिंह ने कहा, यह पूर्ण संत हैं। राजे ने कहा, मैं कैसे जानूं? धर्म सिंह ने कहा, आप इनको कहो सत्य करतार सत्य करतार। अब राजा ने करतार करतार का शब्द कहा। तब श्री गुरु नानक देव जी की उत्थान अवस्था हुई। गुरु जी ने सत्य करतार की ध्वनि की। राजा ने बैठकर कहा, हे महंत जी, आपने हमारा भोजन त्याग कर हमें दोष लगाया है। आप दोष बताओ तथा उस दोष को दूर भी करो। गुरु जी ने कहा, हे राजन, तुमको ये दोष लगा है कि तुम कहते हो सभी गोविंद के लिए है, ऐसे एक हम भी उसी के लिए हैं। यदि तुम्हें ये निश्चय है तो दूसरे से इनको मनवाना चाहते हो। राजा ने कहा, हम किसी से इन नहीं मनवाते। ये लोग जो इन मानते हैं स्वयं मानते हैं, हमारी ओर से कभी कोई आग्रह नहीं है। गुरुजी ने कहा, सुन राजा, हमने तुम सबके ऊपर सुदर्शन को किया है, अन्य राजा उसकी प्रजा किए हैं। आपके मन में जो कुछ हो कहो। तब कमल नैन ने कहा, यहाँ तो धर्म कुशल है, आपकी आज्ञा शिरोधार्य है, परंतु आप हमारा दोष तो दूर करो। गुरुजी ने कहा, हे राजन, आपका दोष दूर करने के लिए हम हजारों कोस की दूरी से आ रहे हैं। राजन, आप हमें नहीं जानते, परंतु हम तो आपको जानते हैं। सुनो, यदि राजा सुदर्शन को बड़ा मानोगे तो तुम्हारा दोष दूर हो जाएंगे और तुम्हारा कल्याण होगा। राजा ने कहा, मुझे स्वीकार है तथा सुदर्शन की आज्ञा पालन करूंगा, ये मैं सत्य कहता हूँ। राजा ने फिर कहा, अब एक और शंका है। आपने कहा कि हम तुमको जानते हैं, तुम नहीं जानते, इसमें क्या रहस्य है? आप ये बताओ कि मुझे आप कब से जानते हो? गुरुजी ने कहा, जब राजा जनक त्रेता में था तब तुम उसके निकट स्नान कराने वाले थे। राजा जनक तुम पर अत्यंत प्रसन्न था। एक दिन राजा ने कहा, अरे मथुरा, तुम शीतल जल लाकर पिलाओ, परंतु जहाँ का जल मैं कहूँ वहां से लाना। आपने कहा, जैसी आज्ञा वैसा ही करूं। जनक ने कहा, हिमालय से जल लाओ। तुम जल लेने गए।
उस समय तुम्हारे मन में आया कि काश हम राजा होते तो हमारा भी हुक्म इसी प्रकार चलता। तब आपने राजा को जल लाकर दिया। राजा बहुत प्रसन्न हुआ। राजा ने कहा, मथुरा कुछ मांगो। आपने कहा, मैं कुछ नहीं माँगता। राजा जनक सर्वज्ञ था। उसने कहा, तुम मांग चुके हो, अब क्यों इनकार करते हो? जो तुमने मांगा है वे हमने दे दिया है। फिर तुमने कहा, मैंने तो कुछ नहीं मांगा। जनक ने कहा, सुनो, जब तुम जल लेने गए थे तो मन में कहा था कि यदि हम राजा होते तो हमारा भी हुक्म चलता। बस हमने तो तुमको राज्य दे दिया है और कहा कि तुम हमसे अधिक राज्य के स्वामी बनोगे। हे राजा कमल नैन, तब से हमारी तुम्हारी पहचान है, ऐसे गुरुजी ने उस राजा को कहा। राजा ने कहा, उस समय आपका नाम क्या था? गुरुजी ने कहा, उस समय तेरा नाम सदानंद था और हमारा नाम निरंकारी था। तब राजा ने कहा कि तुम वही निरंकारी हो और अब आपका नाम क्या है? गुरुजी ने कहा कि अब हमारा नाम नानक निरंकारी है। ये सुनकर राजा ने गुरुजी की परिक्रमा करके अपना सिर गुरुजी के चरणों पर रख दिया और कहा, हे गुरुदेव, आप धन्य ही धन्य हो, मैं आपके चरणों का सेवक हूँ। आपने मुझ पर अनुग्रह किया है जो यहाँ पधार कर दर्शन दिए हैं। आपने मुझे कृत कृत्य किया, मेरी सभी कामनाएँ पूर्ण हो गई हैं। ये कहकर वह फिर चरणों पर गिर गया। गुरुजी ने उठाया। राजा ने कहा, हे महाराज, आप मेरे मंदिर को पवित्र करो। गुरुजी ने कहा, हे राजन, तुमको मंदिर शोभा देते हैं और हम उद्यान में ही प्रसन्न हैं। उसने कहा, ये राज्य आपकी ही then है, अब आप राज्य करो तथा हम आपकी सेवा करेंगे। गुरुजी ने कहा, राजन, जैसे तुम राज्य में गलतान हो वैसे ही हमारा एक मर्दाना नाम का मिरासी है। वह अपनी राग की तान में मस्त है। इस मर्दाने को ये भी सुध नहीं कि कौन यहाँ आया और क्या कुछ हुआ है। राजा ने कहा, अब आप मेरा दोष दूर करो और मंदिर में चलो। तब गुरुजी ने उसके गृह में जाना स्वीकार कर लिया। फिर गुरुजी बाले और मर्दाने को साथ लेकर राजा के मंदिर में गए। गुरुजी ने सारी नगरी धर्मात्मा देखी। राजा कंवल नैन ने गुरुजी को अपने घर में पंद्रह मास तक रखा। जब गुरुजी ने वहाँ से प्रस्थान किया तब राजा ने कहा, हे महाराज, ये राज्य अब आप कृपा करके अपने कर कमलों में से ही किसी के सुपुर्द कर दें तो उत्तम है, तथा मैं तो आपके साथ ही चलूँगा। गुरुजी ने कहा, हे राजन, तुम अपने गृह में रहकर भी राजयोग कर सकते हो। फिर गुरु नानक देव जी यात्रा के लिए नगर से बाहर निकले। तब राजा ने गुरुजी की तीन परिक्रमा लेकर चरणों पर अपना सिर रख दिया, प्रार्थना की, हे प्रभु, मैं आपसे भिक्षा चाहता हूँ कि मुझे सदैव आपका ही चिंतन रहे। गुरुजी ने कहा, हे राजन, आपका राज्य अरिमुक्त रहे तथा परमात्मा में अटल अचल विश्वास सदैव बना रहे। गुरुजी वहाँ से सुमेर गिरी की ओर अग्रसर हुए। उस समय मर्दाने ने कहा, हे गुरुदेव, मुसलमान लोग कहते हैं कि मक्का शरीफ के दर्शनों से बहुत लाभ होता है। आपने अनेक स्थानों को देखा तथा दिखाया है, यदि आपकी इच्छा हो तो हमें मक्का शरीफ के दर्शन करा दो। गुरुजी ने कहा, मक्का तो पश्चिम दिशा में है। बाले ने कहा, हे महाराज, मर्दाने की इच्छा भी पूरी करो। गुरुजी ने कहा, चलो पहले मर्दाने की इच्छा पूरी करेंगे।
इस नश्वर शरीर का कोई विश्वास नहीं है, जो किया जाए वही अच्छा है। साखी और चली। जब गुरु नानक देव जी भाई लालो से विदा हुए, तब एक माह मास कश्मीर में निवास किया था। फिर बंगाल देश में रहे थे, अमरापुर में दो सप्ताह रहे और कौड़े राक्षस के पास सात दिन रहे। फिर बिसंबरपुर डेढ़ मास रहे, दो वर्ष दो वर्ष सात मास सालस राय के पास रहे, फिर निराहार बीस दिन चलते रहे। बिसर देश में एक महीना राजा सुदर्शन के यहाँ रहे, उन्नीस मास मधुर बैन के यहाँ निवास किया, देवगंधार की ओर जाते जाते सत्रह दिवस रहे, देवलूत के पास नौ महीने ठहरे और तीन महीने परसराम के नगर में निवास किया। एक महीना बन मानसों की बस्ती में निवास किया, सात महीने तेरह दिन सरवनपुर में गुजारे। राजा कंवल नैन के यहाँ गुरुजी ने पंद्रह मास रहे। छह वर्ष सात महीने तथा सात दिनों के व्यतीत होने पर गुरुजी ने मर्दाने से पूछा, हे मर्दाना, अब क्या देखना चाहते हो? इस समय गुरुजी की आयु उनतालीस वर्ष के लगभग हो गई थी। सुंदर दाढ़ी तथा मुख पर ईश्वरीय प्रकाश था। गुरुजी के कहने पर मर्दाने ने मक्का शरीफ के दर्शनों की इच्छा प्रकट की। गुरुजी ने कहा, यहाँ वहां तो हिंदुओं को जाने नहीं देते और दूर भी बहुत है। मर्दाने ने कहा, आपके लिए निकट तथा दूरी का तो प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होता। गुरुजी ने कहा, मक्का यहाँ से अढ़ाई सहस्त्र कोस पर है। मर्दाना बोला, आपके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, बाकी जाति के दृष्टिकोण से आपको कोई रोक नहीं सकता। गुरुजी ने कहा, हे मर्दाना, तेरा कहना हम सदैव स्वीकार करते हैं। चलो पहले तुमको मक्का शरीफ में ले चलते हैं, पीछे किसी और यात्रा को जाएंगे। साखी मक्के मदीने की। नसीहत नामा श्री नानक देव जी का शाह शरफ और काजी रुकन दीन के साथ हुआ। राग तिलंग। गुजशत राह सलावत अवतार पगंबरा, हम बिल्कुल सफात रहाओ, एको एक खुदा है हैवान नबात, बेचून बेच गूग है जिस जन्म मरण ना जात, होए खौफ खुदाए दा मुखो अल्लाह ताक, लाइला इल्ला गोबिंद नानक अलफ अल्लाह। कर रसालों में गावना। संसार के कल्याणार्थ उदासी भेष धारण कर श्री नानक देव नानक जी ने विदेश यात्रा की तथा प्रत्येक स्थान पर अपने स्थान नियत किए। एक दिन आप दक्षिण में थे, तब हाजी लोग मक्के जा रहे देखे। मर्दाना बोला, हे गुरुजी, ये मक्के को जा रहे हैं तथा सुना है कि मक्का खुदा का अपना घर है, मक्के का दर्शन अल्लाह का दीदार है। यदि आज्ञा हो तो मैं भी हज के लिए यात्रा करूं। गुरुजी ने कहा, भाई, मक्का मदीना इसी शरीर के अंदर है। गुरुजी ने एक श्लोक उच्चारण किया। श्लोक मुकाम मक्का, मन मदीना, सिर मुसल्ला मस्तक मसीत, नक कबर बाजू वाराना इमाम, कलमा माला कुरान जबान जबान, तमाम अंग सी हरफ कायदा, अलफ बेपछान, रूह अजायस कन्म बकादान, नैन नबी करन काबा, हथ हजरत पैर रसूल, नानक ऐसा अमल जो करे, सो दरगाह पवै कबूल। यह शब्द सुनकर मर्दाना कुछ अनमना सा होकर चुप रहा। गुरुजी ने कहा, यदि पुरुष अपना मन शुद्ध कर ले तो सभी कुछ इसके भीतर ही है, परंतु ये संसार के अंदर भूला हुआ है। जैसे मृग की नाभि में कस्तूरी है, परंतु वह बाहर मारा मारा फिरता है। हे मर्दाना, संतों को यात्रा अवश्य करनी योग्य है। हम मक्का मदीना देखेंगे। हमने काजी रुकन दीन से कुछ धर्म चर्चा भी करनी है। एक दिन गुरुजी मक्के की यात्रा को चल दिए। पहली विश्राम जगह पर चार हाजी और एक साधु शाह शरफ गुरुजी को मिले। शाह शरफ गुरुजी को संत भेष में देखकर हैरान हुआ। उसने हाजियों से कहा, तुम यहाँ ठहरो, मैं कुछ उनसे बात करना चाहता हूँ। यदि उसने उत्तर ठीक दिया तो कमाल जानूँगा और उत्तर ठीक ना हुआ तो मैं इसके वस्त्र आदि भी उतार लूँगा। यह सोचकर गुरुजी के निकट आया, कहने लगा, तुम कौन हो? गुरुजी ने कहा, सुन, पहले दरवेश अवारा, फकीरी तकसीर है। फकीरों से पूछना किस लिए, क्योंकि फकीरी तो संसार से नाउमीद। शाह शरफ सुन हैरान होकर चुप रहा। मन में कहा, यह फकीरों के कामल हैं। प्रश्न शाह शरफ का। अव्वल फकीरी, अव्वल शुमारा, मैं पुरस मई सुख नरी, जवाब विधि हंद अवले फकीरा चीसत, आखर फकीरी चीसत, खाना फकीरी चीसत, कुलीत फकीरी चीसत, मकबरे फकीरी चीसत, गंज फकीरी चीसत, रेशम फकीरी चीसत, खिरका फकीरी चीसत, कफनी फकीरी चीसत, फोहड़ी फकीरी चीसत, जामा फकीरी चीसत, बासल फकीरी चीसत, सेली फकीरी चीसत, किश्ती फकीरी चीसत, मुता काय फकीरी चीसत। हर एक सवालरा जवाब विधिहंद आ आमल फकीरी असत। वाइला ना कामले फकीरी असत, की जवाब रा फकीरी ना दिहंद। उत्तर गुरु नानक जी का। अवल फकीरी फना असत, आखर फकीरी बका असत, खाना फकीरी मुस, मुसलम असत, कुलीत फकीरी खामोशी असत, कदील फकीरी अजदीव बंदगी असत, मकबरे फकीरी हलीमी असत, गंज फकीरी पाई बोसी असत, तरीक फकीरी बिदारी असद, सो जन फकीरी अकल अस्त। रेशम फकीरी दीदार असद, लुकमा फकीरी सबूरी असद, खिरका फकीरी रास्ती असद, कफनी फकीरी जिंदा मुर्दा असद, धुआँ फकीरी मानिंद पलू खुरद हकीक असद, फहोड़ी फकीरी खाक रोबी असद, जाम फकीरी कुशाद असद, हर एक आद आराम रा हासिल कुनद, सेली फकीरी वरदा पेश मुर्शद असद, किश्ती फकीरी रोए गर्दानी अज जहान असद, वसला फकीरी जबान सैफ साहिब करामात असद, दर मिहरव कहीरपुर मामूर असद, मुतकाए फकीरी मन बस करना गोशा नशीनी असद, अगर कशे बदी तरीक अमल कुनद ओ कामल फकीर असद, वाए जाना कामल फकीरी असद, फकीरी रचीदान फकीरी राग मकरदा असद। फिर शाह शरफ ने पूछा, सवाल कजा मानो जवाब दामनी। फिर शाह ने कहा, चीशत मनी जवाब। फिर गुरुजी ने कहा, वगो नानक एक तनी एक तनी। शाह ने फिर पूछा, सवाल शुमार में अहिले जवाब बगो दरवेश बिदहंद की कुल शुमार सजब असद। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। अगले पार्ट में कंटिन्यू करेंगे साखी को। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, आप जी का अनंतम शुक्राना। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।